माहे रमजान अब अपना आधा से ज्यादा सफर तै कर चुका है लोगों में रमजान के रोजों का एक अलग जजवा है और रोजा के बाद इफ्तार का अपना एक अलग ही एहसास है इन दिनों हर कोई अपने पराय को इफ्तार में बुला कर खुद भी इस पाक महिने में लोगों के लिए रोजा का इंतिजाम करते हैं पुर्णा के सिमांचल एजुकेशन ट्रस्ट द्वारा भी अरबिया कॉलिज रोट इस्थित इफ्तार पार्टी का एउजन किया गया जिसमें काफी तादाद में हिंदू मुस्लिमर हर मजभब के लोग शामिल हुए ट्रस्ट द्वारा अनेक कार्य करती रहती है जिसमें गरीबों को लाब दिया जा सके आईए जानते हैं इस इफ्तार के दावत और ट्रस्ट के बारे में सबसे पहले तो सभी लोगों को गूड आफ्टरनून असलाम अलेकूम और नमस्कार और हम लोगों का जो यह ट्रस्ट है सिमांचल एजूकेशनल एन वेलफेर ट्रस्ट में यानि एजूकेशन में काफी बैकवार्ड है यह तो हमारा मेंन मॉट्टो था कि एक ऐसा इंस्टिूट बनाया जाए जिसके ताथ बच्चों को अच्छी क्वालिटी एजूकेशन दी जाए उसके लिए हमने इस ट्रस्ट को रेइस्टर करा है और अभी चूटे लेबल पर यह ट्रस्ट तो हमने अभी सिंप्ली वेलफेर काम हम लोग देख रहे हैं जैसा कि फलर्ड आया था लास्ट एयर तो उसमें हमने बहुत ज़्यादा हिल्प करा लोगों की और उसके बाद हमने फिर ठंडे में कपड़ा वगरा बाटा उसके बाद हम लोग जा रहे हैं कि जादा से ज़्यादा लोग इस ट्रस्ट से जुड़े हैं ताकि हम लोग जादा से ज़्यादा मेहनत कर पाएं एजुकेशन के छेत्र में या लोगों के ज़रूरत को फुल्फिल करने के लिए इसलिए हमने इफ्तार पाटे अवे ऑगनाइस किया था था कि जादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएं तो इसमें काफी लोगों का सहयोग रहा तक्रीबं 400 से ज़्यादा लोग इफ्तार में आये थे और इसलिए हां हर ध्रम के लोग आये थे और पूर्णया हर्थ शेत्र से पूर्णया से कठियार से अर्रया से हर जिगह से लोग आये थे और सभी का मैं तहित दिल से शुक्रिया आदा करता हूं हम से जोड़ने के लिए और हम सब मिलकर के अपने से माँचल को चमकाएंगे अपने से माँचल मेें हर तरह की सुय भात ही सूज़त को खूचिश को क्या था जाहता की प्यार्णया होग करने के लिए और एक अच्छा मैसेज जाएं लोगों के बीच और आपस में सब मिलें जुलें तो प्यार महबद बढ़ें लोगों के बीच हम लोग सब मिल के एक जो है कि इस ट्रस्ट को चला रहे हैं ताकि लोगों की मदद कर सके और जहां पर जो जुदिस्टिस की जरुवत हो जरुवत को हम लोगों पूरी कर सके